एक पौधा रोपा था हमने, एक पौधा रोपा था हमने नई उम्मीद उगाने को, नई उम्मीद उगाने को, अब विशाल बटवृक्ष बन गया, अब विशाल बटवृक्ष बन गया, मालूम है सारे जमाने को, मालूम है सारे जमाने को। नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका sampresanawithss में। मैं हूं आपका दोस्त Dr.SS Tripathi. मित्रों, आज बात उस दौर की जब बीजेपी ने अपनी स्थापना के बाद पहला आम चुनाव लड़ा, और ये बात है 1984 की, 1984 की। यह चुनाव इसलिए खास माना जाता है आज तक इतिहास में क्योंकि उस समय कांग्रेस ने आजादी के बाद सबसे प्रचंड बहुमत हासिल किया था। 404, 404 सीटें जीती थीं और तमाम विपक्षी पार्टियां हाशिए पर आ गई थीं और उनमें नई स्थापित पार्टी बीजेपी भी थी जिसने पूरे देश में मात्र 2 सीटें जीती थी। और कोई उस समय कल्पना भी नहीं कर सकता था कि यही 2 सीटें जीतने वाली बीजेपी कभी सत्ता के शिखर तक पहुंचेगी और लगातार शिखर पर बनी रहेगी। अब मित्रों बात करते हैं 1984 के चुनाव के हालातों की। मित्रों, 1984 में जब आम चुनाव हुए तो एक तरफ कांग्रेस पार्टी थी और कांग्रेस पार्टी के साथ श्रीमती इंदिरा गांधी की अचानक मृत्यु से उपजी सहानुभूति की लहर थी। इसके साथ साथ एक युवा फ्रेश नया चेहरा श्री राजीव गांधी थे। दूसरी ओर नई बनी बीजेपी पार्टी थी जो अपना पहला आम चुनाव लड़ रही थी। अपने दर्शकों को बताते चलें कि 6 अप्रैल 1980 को बीजेपी की स्थापना हुई थी और उसके बाद लगभग 4 वर्ष तक बीजेपी ने काफी कार्य किया और उम्मीद संजोए बैठी थी कि जो 1984 में आम चुनाव होंगे तो वो अच्छा प्रदर्शन करेगी। लेकिन अचानक श्रीमती गांधी की मृत्यु के बाद समीकरण बदल गए और तमाम राजनीतिक पार्टियां हाशिए पर आ गईं और यही हाल बीजेपी का भी हुआ। जितनी भी गैर कांग्रेसी पार्टियां थीं सब हाशिए पर पहुंच गईं, सबकी साख खराब हुई। अब मित्रों बात उठती है कि वो बीजेपी के कौन से दो धुरंधर सांसद थे जो इस सहानुभूति की लहर में जब बड़े-बड़े दिग्गज उखड़ गए और वो टिके रहे, पांव जमाए रखे और उन्होंने बीजेपी का ओपनर बैट्समैन की तरह खाता खोला। तो मित्रों आज जब जब बात चलती है दो सांसदों की बीजेपी के, तो ज्यादातर लोग कहते हैं, बोले जी होंगे शायद अटल जी और आडवाणी जी होंगे। और जो कुछ थोड़ा इससे इतर सोचते हैं वो कहते हैं हो सकता है जी राजमाता सिंधिया हों, जोशी जी हों, सिकंदर वक्त जी हों या राम जेठमलानी जी हों, इनमें से कोई होगा, और तो कोई बड़ा फेस उस समय लोगों के ध्यान में नहीं आता।
लेकिन मित्रों, मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो धुरंधर दो सांसद थे वो इनके बिल्कुल इतर थे, इनसे बिल्कुल उलट थे। वो बिल्कुल नए से चेहरे थे जो राजनीति में बिल्कुल अपरिचित से थे। और वो नए चेहरे कौन थे? एक सीट बीजेपी ने जीती थी गुजरात की मेहसाणा सीट से, जिस पर श्री A.k.Patel विजयी हुए थे बीजेपी की ओर से, और उन्होंने कांग्रेस के श्री आर एस माले को पराजित किया था। और दूसरी सीट बीजेपी ने जीती थी Andhra Pradesh में, हनामकोंडा सीट जीती थी, जहां पर C.JangaReddy जी जीते थे और उन्होंने उस समय कांग्रेस के दिग्गज लीडर पीवी नरसिम्हा राव जी को हराया था। तो ये वो दो धुरंधर थे, मेहसाणा से श्री A.k.Patel और हनामकोंडा से श्री C.JangaReddy। ये दो वो धुरंधर थे जिन्होंने बीजेपी की जीत का परचम लहराया, ओपनिंग शुरुआत की और बीजेपी को यहां तक पहुंचाया। तो अगर सार सारांश की बात कहें तो मैं मित्रों यही कहना चाहूंगा कि अगर लगन से कोई भी काम किया जाए और उस पर निरंतर लगाए रखा जाए, खुद को समर्पित किया जाए, तो कोई भी लक्ष्य पाया जा सकता है। तो मित्रों, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, बताइए आपको ये प्रोग्राम कैसा लगा। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल sampresanawithss को सब्सक्राइब कीजिए, हमसे जुड़े रहिए। हम आपके लिए लगातार उपयोगी शानदार कंटेंट लेकर आने वाले हैं। तो टेक केयर, रखिएगा अपना ख्याल, खुश रहिए। नमस्कार।